हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं रिंकी और आप देख रहे हैं RinksChoice चैनल, जिसमें मैं हर रोज़ लेकर आती हूं आपके लिए पूरे भारत में निकलने वाली नई नई सरकारी नौकरियों की जानकारी और अन्य भर्तियों की जानकारी। लेकिन आज संडे है तो आज मैं आपके लिए एक ऐसी खबर लेकर आई हूँ। मैंने पहले ही आपसे प्रॉमिस किया था कि हर संडे हम आपके लिए कुछ ऐसी खबरें लेकर आएंगे जो आपके फ़ायदे से जुड़ी हुई हैं, जो आपको जानना चाहिए, जो आपके लिए जानना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो आज की जो खबर है वो उन लोगों के लिए है जो ट्रैफिक नियमों का कभी ना कभी उल्लंघन ज़रूर करते हैं। लेकिन मैं बता दूँ आपको कि आपको सावधान करने आई हूँ मैं। अगर आपने आज के बाद ट्रैफिक नियमों का उल्लंघन किया ज़रा सा भी तो आपकी जेब पर पड़ने वाला है बहुत ज़्यादा भारी। आखिर ऐसा क्या किया है सरकार ने, आखिर ऐसा कौन सा नियम आया है कि आप ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करेंगे तो आपकी जेब पर भारी पड़ेगा। तो आइए बात करते हैं इस खबर के बारे में, आपकी जेब पर कैसे भारी पड़ने वाला है ट्रैफिक को, ट्रैफिक नियम का पालन नहीं करना। तो मैं बता दूं आपको कि अगर आप सड़क पर चलते समय ट्रैफिक नियमों का पालन नहीं करते हैं तो आपकी जेब पर भारी पड़ने वाला है। दरअसल ट्रैफिक नियमों के उल्लंघन पर चालान काटने से वाहन इंश्योरेंस का प्रीमियम बढ़ जाएगा। परिवहन मंत्रालय जल्द ही भारतीय बीमा नियामक प्राधिकरण इरडा के साथ एक करार करने जा रहा है। इससे परिवहन मंत्रालय के अलावा ट्रैफिक पुलिस और बीमा पॉलिसी जारी करने वाली कंपनियों को भी एक सॉफ्टवेयर के जरिए जोड़ा जाएगा। आपका रिकॉर्ड देखा जाएगा, पिछले पाँच सालों में आपने कितनी बार ट्रैफिक नियमों को तोड़ा है उसको देखा जाएगा। इसी आधार पर वाहन बीमा की प्रीमियम की राशि तय होगी। हालांकि जो लोग गाड़ी चलाते वक्त ट्रैफिक नियमों का पालन सही तरीके से करते हैं उन लोगों को इंश्योरेंस रिन्यू कराते वक्त कम प्रीमियम देना होगा। आईआरडीए के साथ करार की तैयारी पूरी परिवहन मंत्रालय जल्द ही इरडा के साथ इस बारे में बात कर रहा सकता है। इससे परिवहन मंत्रालय के अलावा ट्रैफिक पुलिस और बीमा पॉलिसी जारी करने वाली कंपनियों को भी एक सॉफ्टवेयर के जरिए जोड़ा जाएगा। बीमा नहीं लेने वालों को आसानी से पकड़ा जा सकेगा। मंत्रालय इरडा के डेटाबेस को जल्दी ही वाहन सॉफ्टवेयर से लिंक करने जा रहा है। इस सॉफ्टवेयर की मदद से विभाग को पता चल जाएगा कि कौन अपनी गाड़ी का समय पर बीमा नहीं कराता है। ऐसे में सड़क पर चल रही गाड़ी को ट्रैफिक पुलिस जब्त कर जब्त कर सकेगी। जब्त की गई गाड़ी को तभी छोड़ा जाएगा जब उसके वाहन का मालिक बीमा करा लेगा। सड़क पर होने वाली दुर्घटनाओं में भी इससे कमी आएगी, कमी आने की संभावना है। मंत्रालय का ऐसा मानना है कि इस कदम से सड़क दुर्घटनाओं में कमी आ सकती है। अभी भारत में हर साल पाँच लाख से अधिक सड़क दुर्घटनाएं होती हैं, तो इसमें डेढ़ लाख लोगों की जान चली जाती है। मानना पड़ेगा कि डेढ़ लाख लोगों की जान सिर्फ सड़क हादसों में ही चली जाती है। तो देखिए कितनी बेहतरीन खबर है, आपको सड़क हादसों से बचाने के लिए सरकार ने कितना उम्दा और बेहतरीन कदम उठाया है। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। अगर आप जानते हैं कि ग्रुप में आपके ऐसे लोग हैं जो गाड़ी चलाते हैं, वाहन चलाते हैं, तो मैं जानती हूँ कि वो लोग भी ट्रैफिक नियमों का कभी ना कभी उल्लंघन ज़रूर करते होंगे। तो आप उनको आगे से सावधान कीजिए, वीडियो भेजिए उन तक, वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक भी कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें, क्योंकि ये चैनल आता है हर रोज़ आपके लिए पूरे भारत में निकलने वाली नई नई सरकारी नौकरियों की जानकारी और अन्य भर्तियों की जानकारी। लेकिन हर संडे हम आपके लिए ऐसी खबरें लाते हैं जो आपके लिए फ़ायदे से जुड़ी हुई हैं। आपका फ़ायदा छुपा है इन खबरों में और आपका जानना इन खबरों के लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसी तरह की वीडियो मैं आपके लिए लेकर आती रहूँगी RinksChoice चैनल पर। वीडियो देखने के लिए thank you so much friends.